Royal Shahi soap.
Get up, get dressed.
Welcome guys, welcome to my channel Kavita Goyal's world. तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं शाही सोप या रॉयल सोप। किसको इच्छा नहीं होती कि वो राजा रानी की तरह से हम रहें, हमारा रहन सहन हो, हमारा खाना पीना हो और जो नहाने के प्रोडक्ट हैं वो भी हमारे उन्हीं की तरह से हों। आपको पता ही है पुराने ज़माने में जब राजा रानी हुआ करते थे तो वो इन्हीं सब चीज़ों से नहाते थे और इन्हीं सब चीज़ों से नहाने के बाद वो कितने सुंदर दिखते थे। तो चलिए हम भी अपने घर में बनाते कुछ ऐसा जो राजा रानी वाली फील दे और, और वैसी ही सुंदरता मिले। तो इंग्रेडिएंट में हमने लिया है बादाम, केसर, सिल्वर लीव्स, बादाम का तेल, गुलाब जल, शहद और ग्लिसरीन सोप। आप गोल्डन लीफ भी ले सकते हैं। आप इसमें थोड़ा सा दूध, मलाई या आप क्रीम भी डाल सकते हैं। और इनसे ऊपर और क्या हो सकता है, ये सारी रॉयल आइटम्स हैं। तो हमने ले लिया था एक बर्तन, उसके अंदर ग्लिसरीन सोप को हमने मेल्ट किया और सारी चीज़ें उसके अंदर हमने डाल दी हैं। और जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, सारी प्रॉपर्टीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, तब हम अपने जो ग्लास है, डिस्पोजल ग्लास है, उसको कट करके हम इसके अंदर डाल देंगे। पहले हम एक एक स्कूप डालेंगे, उसके बाद दो दो स्कूप करके हम इसके अंदर डालेंगे, तो जिससे हमारे चारों सोप इक्वल लेवल के बने। तो ये देखिए हम एक एक करके डाल रहे हैं एक एक स्कूप, और उसके बाद हम दो दो स्कूप डालेंगे। और जब ये हमारा दो दो स्कूप डल जाएगा, उसके बाद हमें इसको 50 मिनट्स के लिए कूल डाउन के लिए रखना पड़ेगा। जब भी कभी आप इस सोप से नहाएंगे आपको बिल्कुल ही क्वीन वाली फीलिंग होगी। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे क्वीन नहाती थी इन सब चीज़ों से, तो मैं भी इन सब चीज़ों से मैं नहा रही हूँ। तो बहुत ही अच्छी फीलिंग और बहुत ही रिफ्रेशिंग, और आप देखेंगे कि फेयरनेस भी आ जाएगी आपके फेस पर, फेस के साथ साथ बॉडी पर भी एक ग्लो आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जो भी हमने इंग्रेडिएंट डाला है वो सारे फुल ऑफ रिचनेस है। एक आम बंदा तो सोच ही नहीं सकता इस तरीके से क्वीन फील लेने का, लेकिन देखिए मैंने इस सोप के अंदर बिल्कुल ऐसा ही बनाया है जैसे क्वीन नहाती थी। और एक आम लेडी भी, एक आम ऑर्डिनरी लेडी भी इस साबुन को बना सकती है और क्वीन वाली फीलिंग ले सकती है। और अब हो गए हमारे 50 मिनट्स, तो अब आ रही है इनको कट करने की। तो देखिए हम कट कर लेते हैं इनको, और कट करने के बाद ये कैसे निकल करके आएंगे, इनकी शेप कैसी होगी और दिखने में कैसे होंगे, तो ये देखते हैं हम। ये हमने कट कर लिया और नीचे से भी हटा दिया। वाह, देखा कितना सुंदर लग रहा है। हमारे सैफरॉन केसर दिख रहा है, सिल्वर लीव्स दिख रहे हैं, आलमंड दिख रहे हैं, चारों तरफ से सारी चीज़ें हमारी दिख रही है जो जो हमने इसके अंदर डाली थी। बहुत ही एकदम ट्रांसपेरेंट हमारा सोप बना है, कितना सुंदर लग रहा है। तो आपने कभी देखा है मार्केट में ऐसा सोप? नहीं देखा ना। ऐसे सोप सिर्फ मैं ही बनाती हूँ। और अगर आपको मोल्ड लेना है तो आप इस तरीके से मोल्ड भी ले सकते हैं।
और ये देखिए हार्ट की शेप है इसमें इसमें ओवल शेप है, स्क्वायर है एंड राउंड है। तो वैलेंटाइन आ रहा है, आप इस तरीके से इस शेप में भी आप बना सकते हैं अपने लिए, हार्ट शेप में इस तरीके से रॉयल साबुन आप बना सकते हैं, रॉयल सोप आप बना सकते हैं। ये मोल्ड आता है, आप अमेज़न से आप मंगवा सकते हैं अपने लिए। और इस तरीके से अगर आपको डिस्पोजेबल ग्लास में ना बनाना हो, कोई अच्छे से शेप में बनाना हो, तो आप इस शेप में भी बना के रख सकते हैं। बहुत ही सुंदर निकल करके आते हैं शेप इसके। तो आप भी अपने घर में ऐसे ट्राई कीजिए और बनाइए डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में रॉयल वीआईपी शाही सोप। तो ये देखिए, एक लुक लीजिए, कितने सुंदर लग रहे हैं, कितने ट्रांसपेरेंट लग रहे हैं और सब एक एक जो स्ट्रिंग है ना केसर की, सैफरॉन की, वो दिखाई दे रही है और सिल्वर लीव्स दिखाई दे रहे हैं, एलमंड्स दिखाई दे रहे हैं, सब कुछ इसके अंदर प्रॉपरली दिखाई दे रहा है। तो आप देखिए कितने सुंदर साबुन ये हमारे बने हैं, बहुत ही सुंदर रॉयल और वीआईपी साबुन। इसको अगर आप एक बार नहाएँगे ना तो आपको इतना अच्छा लगेगा, इतना अच्छा लगेगा, बिल्कुल फील देगा ये आपको कि आपको लगेगा कि मैं वाकई में आज मैं क्वीन बन गई हूँ इस सोप से बात लेकर के। I hope आपको ये मेरे द्वारा बनाया हुआ royal shahi soap आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Kavita Goyal's World को मैं इसी तरीके से और नए नए सोप्स लाती रहूँगी। और अगर आप ये बना करके इस सोप से नहाएँगे तो आपको सच में बहुत ही अच्छा फील होगा, बहुत ही रॉयल फील आप लग, आपको लगेगा और सेम ऐसा लगेगा कि जैसे मैं एक क्वीन हूँ और मैं क्वीन की तरह से नहा रही हूँ। तो मुझे उम्मीद है आपको मेरा ये वाला सोप भी बहुत अच्छा लगेगा। तो तब तक के लिए आप मेरे चैनल को देखते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए और मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी और नए interesting topic के साथ, रेसिपी के साथ, Soap के साथ या ऑयल के साथ।
Then you get up, get dressed. Before work's off my list. What's left to do? Just guess.
तब तक के लिए bye and take care.
It's you, my favorite, but I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't.